इस वीडियो में दी गई जानकारी ओनली फॉर एजुकेशनल पर्पस है। ये नोटबुक और विकिपीडिया से ली गई है। कृपया कुछ भी मेडिसिन और ट्रीटमेंट लेने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लें। कुछ मेडिसिन और ट्रीटमेंट ना लीजिए, ये जानलेवा भी हो सकता है। Thanks by team M T.
नमस्कार दोस्तों, welcome friends, M T Medi Tube में फिर एक बार आप सबका स्वागत है। आज हम लोग बात करेंगे Almox cv छह सौ पच्चीस कैप्सूल्स के बारे में। जानेंगे Almox cv छह सौ पच्चीस कैप्सूल्स के अंदर कंटेंट सॉल्ट क्या है, यानी कितने कंटेंट सॉल्ट की मदद से ये बनाया जाता है, इसका सही में प्राइस क्या रह सकता है। ये एक एंटीबायोटिक मेडिसिन है, एंटीबायोटिक मेडिसिन का क्या यूज होते हैं, इसके क्या यूजेस लिया जा सकता है, इसको लेने के बाद क्या साइड इफेक्ट हो सकता है, प्रेगनेंसी में आप यूज कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो, इसको यूज करने से पहले किन किन चीज़ों को ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा जरूरी होता है, सही में इसका डोज क्या हो सकता है, सब कुछ पूरी डिटेल्स जानेंगे। और एक महत्वपूर्ण डिटेल्स जानेंगे, ये जो Almox cv छह सौ पच्चीस कैप्सूल्स है, इसके जो कंटेंट्स है, कॉम्पोजिशंस है, इसके कॉम्पोजिशन में और क्या ब्रांड नेम मार्केट में मिल सकता है, सब कुछ पूरी डिटेल्स जानेंगे। पूरी वीडियो के साथ बने रहिए, पूरी जानकारी लीजिए, क्योंकि आधा अधूरा जानकारी जानलेवा भी हो सकता है। चलिए one step learn अब एडवांस मेडिकल नॉलेज की तरफ बढ़ते हैं। Almox cv छह सौ पच्चीस capsule, जिसको एल्केम लेबोरेटरीज द्वारा मार्केट में लाया जाता है। एल्केम लेबोरेटरीज द्वारा ये एक जेनेरिक डिवीजन में बनाया जाता है। इसका जो प्राइस हो सकता है एक सौ नब्बे से लेकर दो सौ दस रुपये के बीच में दस कैप्सूल्स बहुत ही आसानी से आपको हर मेडिकल स्टोर में मिल जाएगा। ये जेनेरिक मेडिसिन होने के कारण से कुछ मेडिकल स्टोर में आपको बड़ी मात्रा में डिस्काउंट में भी मिल सकता है, लेकिन ये बहुत ही अच्छा कैप्सूल्स है। इसके अंदर जो कंटेंट सॉल्ट है, पहले जो इंग्रेडिएंट्स है वो है Amoxycillin. Amoxycillin इसके अंदर पाँच सौ मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में मिलाया जाता है। Amoxycillin एक एंटीबायोटिक मेडिसिन है जो कि बैक्टीरियल ग्रोथ को रोकने के लिए यूजेस लिया जाता है। दूसरे जो इंग्रेडिएंट्स है वो है पोटासियम क्लेवोनेट, जिसको Clavulanic Acid भी कहा जाता है। ये एक सौ पच्चीस मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में मिल जाता है। इसके अंदर पोटासियम क्लेवोनेट कोई एंटीबायोटिक मेडिसिन नहीं है, तो एंटीबायोटिक के साथ ये क्यों मिलाया गया है, ये आपका क्वेश्चन मन में जरूर रह सकता है। Amoxycillin के साथ जो पोटासियम क्लेवोनेट मिलाया जाता है, इसके काम करने का क्षमता को बढ़ाने के लिए पोटासियम क्लेवोनेट एक बेटा लैक्टोमाइज इनहिबिटर है जो Amoxycillin के या कोई भी एंटीबायोटिक के रेसिस्टेंस होने से बचाता है। जब हमारा शरीर में ज़्यादा या कम मात्रा में कुछ भी एंटीबायोटिक जाता है, उसका रेसिस्टेंट होने का खतरा रहता है, उससे बचने के लिए ही पोटासियम क्लेवोनेट या Clavulanic Acid इसके अंदर मिलाया जाता है। आशा करता हूँ आप लोगों की डाउट क्लियर हो गया। ऐसे ही स्ट्रेन में इन दोनों के मेडिसिन के कॉम्पोजिशन में Almox cv छह सौ पच्चीस कैप्सूल्स बनाया जाता है, जिससे बहुत अच्छा फायदा मिल सकता है। एंटीबायोटिक मेडिसिन होने के कारण उसके यू टी आई की इन्फेक्शन जो होते हैं महिला में सबसे ज़्यादा होता है, हालांकि पुरुषों में भी होता है। यूरिनरी ट्रैक्ट में इन्फेक्शन, कुछ भी इन्फेक्शन होने के कारण से यूरिन में रुक रुक के यूरिन आना, यूरिन में जलन महसूस होना, पेन होना एब्डोमिनल, खास करके लोअर एब्डोमेन में पेट के निचले हिस्से में बहुत ज़्यादा दर्द रह सकता है, बुखार भी आ सकता है कभी कभी। ऐसे सिचुएशन को ठीक करने के लिए, ऐसे सिचुएशन से मुक्ति पाने के लिए इस कैप्सूल्स का यूजेस लिया जा सकता है। और भी कई तरीके के यूज है, जैसे कि बुखार को रिड्यूस करने के लिए भी, जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण से बुखार होता है उसको रिड्यूस करने के लिए इस कैप्सूल्स का यूजेस लिया जा सकता है। ऑपरेशन के बाद घाव सुखाने के लिए या कहीं पर भी छिल गए हो, चोट लगने के बाद जैसे जो घाव होते हैं उस घाव को जल्दी से जल्दी सुखाने के लिए, अब उसके अंदर बैक्टीरियल इन्फेक्शन ना हो इसीलिए इस कैप्सूल का यूजेस लिया जा सकता है, जिससे बहुत अच्छा फायदा मिल सकता है। साइनोसाइटिस की प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए भी इस कैप्सूल का यूजेस लिया जा सकता है। जेनाइटल कुछ भी इन्फेक्शन हो गया हो, चाहे गोनोरिया हो सकता है, और भी बहुत सारा इन्फेक्शन है जिसको सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज भी कहा जाता है, उसी सिचुएशन से मुक्ति पाने के लिए, उसी इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए इस कैप्सूल का बहुत ज़्यादा उपयोग लिया जाता है। चाहे नाकों में इन्फेक्शन हो, चाहे मुखों में इन्फेक्शन हो या आंखों में इन्फेक्शन हो, कहीं पर भी इन्फेक्शन हो, बैक्टीरियल इन्फेक्शन खास करके ग्राम पॉजिटिव और कुछ ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया, इसी बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए इस कैप्सूल का यूजेस लिया जा सकता है। स्किन के सॉफ्ट टिश्यू के इन्फेक्शन में इसे अच्छा कंपोजिशन का मेडिसिन आपको नहीं मिलेगा। डॉक्टर के पसंदीदा नंबर वन मेडिसिन में तो एक है। You are आई यानी अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में कुछ भी इन्फेक्शन हो गया हो, उस सिचुएशन से मुक्ति पाने के लिए इस कैप्सूल की तोड़ नहीं है। इसी कैप्सूल का सबसे ज़्यादा उपयोग लिया जाता है। चाहे हड्डियों के जॉइंट्स में इन्फेक्शन हो, चाहे नाखूनों में इन्फेक्शन हो, सभी प्रकार के इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए इस कंपोजिशन का मेडिसिन यूजेस लिया जाता है, जिससे बहुत अच्छा फायदा मिल सकता है। हर प्रकार के बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ये ठीक कर सकता है। ये मुख्यतः यूजेस था, ये मैंने बताया, और भी बहुत सारे यूजेस हो सकता है जो डॉक्टर उनके एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। दोस्तों ये जो Amoxicillin और पोटेशियम क्लेवुलनेट का जो कंपोजिशन बताया, इसके कंपोजिशन में बहुत सारा ब्रांड नेम मार्केट में मिल सकता है, यानी Almox भी छोड़ के और भी बहुत सारा प्रख्यात ब्रांड नेम आपको मार्केट में मिल सकता है, जैसे कि Clavam मिल सकता है, Moxikind-CV मिल सकता है, अगुमेंटिन डुओ मिल सकता है। ऐसे ही बहुत सारा ब्रांड नेम मिल सकता है आपको। जो कोई भी ब्रांड आपको सस्ता मिले, आसानी से मिले, अब ले सकते हो। एक से दूसरे ब्रांड में सब्स्टिट्यूट की जा सकती है, सबके काम एक ही होगा, डोज एक ही होने से सबके काम एक ही होगा। दोस्तों इसको यूज करने से पहले डॉक्टर की सलाह लेना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है, क्योंकि ये एंटीबायोटिक मेडिसिन खुद से यूजेस नहीं कर सकते और खुद से यूज करने पर बहुत सारा साइड इफेक्ट्स भी हो सकता है, जैसे कि Nausea, Vomiting जैसी टेंडेंसी हो सकता है, पेट में गैस्ट्रिक इरिटेशन बन सकता है, abdominal pain हो सकता है यानी पेट में दर्द रह सकता है, और भी ब्लर विजन देखा सकता है, सर चकरा सकता है, Weakness लग सकता है ज़्यादा दिन ज़्यादा मात्रा में लेने पर, ऐसे सभी प्रॉब्लम देखा जा सकता है। दोस्तों ये सभी अनडिजायरेबल कोई साइड इफेक्ट्स आपको मिले, आपका स्किन रैशेस ज़्यादा हो रहा हो या श्वास लेने के लिए कठिनाई हो रहा हो, इसको लेने के बाद श्वास नली के अंदर फूल जा रहा हो, उसी सिचुएशन में आप डॉक्टर को मिल सकता है। डॉक्टर आपको ये मेडिसिन चेंज करके दूसरी कोई मेडिसिन दे सकते हैं या इसकी कुछ डोज एडजस्टमेंट करके आपको दूसरे कोई ट्रीटमेंट देकर आपका जो साइड इफेक्ट हो रहा है उसको ठीक कर सकता है। दोस्तों इसीलिए खुद से यूज करना मना है। इसको यूज करने से पहले सेफ्टी इन्फॉर्मेशन क्या है ये जान लेंगे, किन किन पेशेंट को दिया जा सकता है, किन किन पेशेंट को नहीं दिया जा सकता। उससे पहले एक दरखास्त मैं जरूर करना चाहूँगा। आप लोगों से ज़्यादातर लोग मेरा वीडियो देख कर चले जाते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हो। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब आप कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि आपका सब्सक्राइब मेरा हिम्मत बना रहेगा और मैं जो मेडिकल रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूं आपके पास नोटिफिकेशन पहले मिल जाएगा। आप नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दीजिएगा, नोटिफिकेशन पहले लीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास पहुंचेगा, शेयर कर दीजिएगा वीडियो को। चलिए और भी आगे कुछ पार्ट जान लेंगे इसके सेफ्टी इन्फॉर्मेशन, जैसे कि पंद्रह साल से नीचे ये बच्चों को नहीं दिया जा सकता। डोज एडजस्टमेंट करके डॉक्टर ज़्यादा ज़रूरत हो तो दे सकते हैं, लेकिन खुद से यूजेस ना कीजिए। प्रेगनेंसी में और ब्रेस्ट फीडिंग मदर में वैसे तो ये डॉक्टर के पसंदीदा मेडिसिन नहीं है, ये दिया नहीं जा सकता, फिर भी ज़्यादा ज़रूरत हो तो डॉक्टर दे सकते हैं। इनके कंटेंट से पहले भी क्या एलर्जिक रह चुका हो उनको नहीं दिया जा सकता, जान भी जा सकता है। और सभी में डॉक्टर के सलाह के साथ यूजेस लिया जा सकता है, लेकिन डॉक्टर के सलाह के बिना यूजेस ना करना। इसके सबसे जो महत्वपूर्ण पार्ट है इसके डोज सेक्शन, कैसे मात्रा में कितने दिन तक कब तक लिया जा सकता है यह जान लेंगे। डोज हमेशा रोग का एज तथा रोग का सीवियरिटी के ऊपर निर्भर करता है, जो कि मैं हर वीडियो में बताता हूँ, इस वीडियो में भी सेम रहेगा। रोग के सीवियरिटी के ऊपर ये निर्भर करता है कितने दिन चलेगा कितने दिन नहीं चलेगा। एक एडल्ट पर्सन का जो नॉर्मल रिकमेंडेड डोज दिया जाता है वो हर दिन दो बार से लेकर तीन बार तक डॉक्टर के जांचने के बाद ही डॉक्टर प्रेस्क्राइब करता है। हर दिन दो बार भी डॉक्टर दे सकते हैं या हर दिन तीन बार भी डॉक्टर दे सकते हैं, सुबह दोपहर शाम खाने के बाद या सुबह शाम खाने के बाद डॉक्टर द्वारा दिया जा सकता है। खुद से ना यूज कीजिए, डॉक्टर के सलाह से ही यूज कीजिए। दोस्तों इसको पाँच दिन से लेकर दस दिन तक, ज़्यादा सीवियर हो तो दस दिन तक या कम सीवियर हो तो पाँच दिन तक डॉक्टर द्वारा दिया जा सकता है। एक चीज़ आपको ध्यान रखना बहुत ज़्यादा जरूरी है, जो कि ये एंटीबायोटिक मेडिसिन है, डॉक्टर जितना डोज दिया है उतना ही लीजिए, खुद से बीच में ये मेडिसिन छोड़ मत दीजिएगा, क्योंकि रेसिस्टेंट पैदा होने का खतरा बड़ी मात्रा में बना रहता है। इसीलिए डॉक्टर जितना दिन दिया है उससे ज़्यादा या कम मत लीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही, इतना ही इन्फॉर्मेशन देना था। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा ऐसे ही वीडियो पाने के लिए। मिलेंगे अगले वीडियो पर, तब तक के लिए सुरक्षित रहिए, अच्छे रहिए, धन्यवाद।